Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आया हूं, देखिए बात करने वाले हैं, देखिए मार्केट में बड़ी गिरावट और उस गिरावट के Time पे चार शेयर्स अड़े हुए हैं। ऐसे छुपे शेयर्स कैसे छुपे रह सकते हैं जब मार्केट में बड़ी गिरावट चल रही है। बड़ी तो नहीं कहूँगा मैं, छः से सात परसेंट की गिरावट अभी तक हो चुकी है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, मार्केट में जब रिजल्ट आया था इलेक्शंस के, उसके बाद निफ्टी को अगर देखोगे तो मोर देन ट्वेंटी परसेंट वो भागी है। उसके बाद अब जाके मतलब जून पूरा महीना, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अब अक्टूबर में जाके थोड़ा सा अपॉर्चुनिटीज तैयार होंगी जब इस करेक्शन आई है इसके बाद। तो चलिए डिटेल में समझते हैं, सीखने की कोशिश करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। देखिए गिरावट में अगर जमा करना होता है तो निफ्टी ईटीएफ अगर आपको एक्युमुलेट करना है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया गया है इस सीरीज में, आप इसको देखें। साथ में इसका काम क्या होता है, अगर आप ऑप्शन सेलिंग में आपको मार्जिन चाहिए तो ये ईटीएफ आपको 94% का मार्जिन अवेलेबल करवाता है। ये एक फ़ायदा ये है। दूसरा, यहाँ पे अगर आप यहाँ पे देखोगे तो निफ्टी ने ओवरऑल जो रिटर्न दिया है पिछले 30 साल में 12% से ऊपर का, 12 टू 13% एनुअल सीएजीआर का ये रिटर्न हमेशा देखिए निफ्टी पिछले 30 साल का, 20 साल का, 10 साल का आप डाटा उठा के देख लीजिए, एक ही कंसिस्टेंसी, दो दो चीज़ों की आपका फायदा यहाँ पे। और साथ में ऑप्शन सेलिंग सीरीज और बड़े टाइम फ्रेम की चीज़ें आपके साथ शेयर, आप इसको देख सकते हो, समझ सकते हो। हम चर्चा करेंगे देखिए निफ्टी की। आपको ऐसा लग रहा होगा यार निफ्टी में तो बड़ी करेक्शन आ गई है, जरा ये देखिए, इस रैली को देखिए, ये मोर देन ट्वेंटी परसेंट की रैली है। इस ट्वेंटी परसेंट की रैली के हिसाब से अगर आप इस करेक्शन को देखोगे आपको कि क्या ही ये करेक्शन है, देख रहे हो ना, सात परसेंट की करेक्शन आपको देखने को मिल रही है। देखिए अभी कितना निफ्टी इस लेवल से भी सात परसेंट नीचे आई है। तो एक बड़ी रैली, और उस बड़ी रैली के हिसाब से मैं कहूँगा करेक्शन अगर थोड़ा सा और डीप आती है तो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के आसपास, जो कि फिफ्टी ई एम है इसके आसपास, जैसे पिछली बार आई है दोनों बार, थोड़ा सा इससे टच करते हुए ट्वेंटी थ्री मतलब यहाँ से थाउजेंड पॉइंट और नीचे अगर चले जाए तो और अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए तैयार हो सकती है। यहाँ पे देखिए अब अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में बात करते हैं। देखिए क्योंकि जैसे जब निफ्टी करेक्ट होती है तो क्या होता है, इसके जो डेली टाइम फ्रेम है या आवरली टाइम फ्रेम है वो बियरिश साइकिल में जाएंगे। स्टॉक्स में भी ऐसे ही होगा। तो वापस जब वो साइकिल्स टर्न होंगी बुलिश में तो आपके लिए अपॉर्चुनिटी फिर से तैयार होती रहेगी। तो ऐसे ही कुछ स्टॉक्स को देखते हैं, उनको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले निफ्टी के अगर आप आवरली टाइम फ्रेम को देखोगे तो देखिए ये बियरिश साइकिल कब स्टार्ट हो गई है, ऑलमोस्ट सेवन्थ अक्टूबर को। तब से लेके आप देखिए अक्टूबर ट्वेंटी थ्री चला गया, तो तब से लेके अब तक क्या बियरिश साइकिल में ही पड़ा है। अब उम्मीद होगी ये बियरिश साइकिल बुलिश में टर्न हो तो एक पॉजिटिविटी आएगी और उसके बाद स्टॉक्स आपको पॉजिटिव देखने को मिलेंगे। लेकिन कुछ स्टॉक्स को देखते हैं जो अभी भी अड़े हुए हैं, डटे हुए हैं अपने लेवल्स पे, जरा उनको समझने की कोशिश करते हैं। पहला स्टॉक उसमें है Agro Tech फ़ूड। अभी रिसेंटली हमने चर्चा भी करी थी Agro Tech फ़ूड की, जरा इसके ऊपर नजर डालते हैं। वीकली चार्ट आप देखिए, मार्केट कब से गिर रही है, पिछले चार हफ्तों से, अक्टूबर स्टार्टिंग से। लेकिन पिछले चार हफ्ते देखिए वन टू थ्री फोर। आप इस स्टॉक को देखिए, ये 830 के लेवल से बिल्कुल वीकली चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट कंसोलिडेट यहाँ पे कर रहा है। जहाँ पे मार्केट की दशा खराब है वहाँ पे ये स्टॉक पॉजिटिविटी आपको दे रहा है। देखिए तो कंसोलिडेशन उम्मीद जरूर होगी यार, ये कंसोलिडेशन एक पॉजिटिव फैक्टर यहाँ पे लेके आया और स्टॉक एक नई रैली यहाँ पे दे, बिल्कुल खड़ा हुआ है, अड़ा हुआ है ये स्टॉक यहाँ पे। और Agro Tech फ़ूड, अब इसके डेली टाइम फ्रेम को जरा देखते हैं, उसके ऊपर फोकस करते हैं। देखिए यहाँ पे एक रैली बुलिश साइकिल बनने के बाद ये कंसोलिडेशन, और अक्टूबर में जब मार्केट में करेक्शन आई ये स्टॉक भागा है, थोड़ा कंसोलिडेशन यहाँ पे दिखा है, लेकिन फिर से देखिए तो ये स्टॉक काफ़ी इंपॉर्टेंट Agro Tech फ़ूड। अगला स्टॉक देखते हैं अब हम। अगला स्टॉक केमिकल इंडस्ट्री का Vishnu Chemicals हमारे पास है। क्या है Vishnu Chemicals, जरा इसके ऊपर नजर डालते हैं। ऐसे Time पे ये क्या कर रहा है, क्योंकि बहुत सारे स्टॉक अभी जो है बुलिश से बियरिश साइकिल में टर्न होते हुए आपको देखने को मिलेंगे। अगर डेली पे नहीं तो आवरली पे, आवरली टाइम फ्रेम में वो बियरिश हो गए होंगे। लेकिन यहाँ पे देखिए आपको इक्वल लोज और साथ में आपको आपको वीकली चार्ट पे देखोगे divergence, positivity, breakout, pull back की सिचुएशन और Vishnu Chemicals के स्टॉक को जरा देखिए यहाँ पे divergence, equal lows, positivity, correction और छोटे टाइम फ्रेम में देखते हैं डेली टाइम फ्रेम में पॉजिटिव साइकिल, सेम कंसोलिडेशन देखिए यहाँ पर आप कंसोलिडेशन देख पा रहे होंगे। तो ये है Vishnu Chemicals. तो मार्केट करेक्ट कर रही है, लेकिन ये स्टॉक यहाँ पे अक्टूबर की स्टार्टिंग से ही थोड़ा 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 करके पॉजिटिविटी आप दिखा रहे हैं और उम्मीद जरूर होगी और एक बढ़िया पॉजिटिविटी की। अगले स्टॉक की तरफ नज़र डालते हैं। अब अगला स्टॉक जो हमारे पास है वो है Thyrocare Technology. ये है आपका लैब टेस्ट वाला, जैसे लाल पैथ लैब है ना, उस कैटेगरी का ये स्टॉक है Thyrocare Technology. जरा इसके ऊपर वीकली चार्ट के ऊपर फोकस करेंगे। देखिए स्टॉक को हम इन लेवल से, यानी कि जून में जब ये वापस आया था 650 के लेवल से इसको ट्रैक कर रहे हैं और एक बढ़िया मूवमेंट इसने दिया, कंसोलिडेशन दिया अभी। देखिए फिर से अब वीकली पे साइकिल ये स्टार्ट कर रहा है, क्योंकि Thyrocare से उम्मीद है कि ये स्टॉक यही नहीं बल्कि इन जगहों तक जाने का ट्राई करे। देखिए देख रहे हो ना, तो करेक्शन और पिछले दो तीन हफ्ते जब मार्केट में करेक्शन है लेकिन इस स्टॉक में उसका कोई फर्क नहीं है। आप देखिए अक्टूबर स्टार्टिंग से ये स्टॉक बल्कि positivity similar kind of situation जो ये यहाँ पे दिखा रहा है। आप देखिए बिल्कुल सिमिलर काइंड ऑफ सिचुएशन आपको दिखा रहा है Thyrocare Technology. अब अगले स्टॉक की तरफ नजर डालेंगे, छोटा स्टॉक जरूर है लेकिन Kiri Industries. ये देखिए एक एक करके आपके सामने चार स्टॉक्स आ रहे हैं Kiri Industries का। सबसे पहले बड़े टाइम फ्रेम यानी कि वीकली चार्ट के ऊपर फोकस करते हैं क्या सिचुएशन है, फिर छोटे टाइम फ्रेम के ऊपर फोकस करेंगे। वीकली टाइम फ्रेम में अगर इस स्टॉक को देखो तो कंसोलिडेट कर रहा है पिछले कुछ टाइम से, और डेली टाइम फ्रेम में अगर इसकी सिचुएशन को देखें तो किस तरीके से देखिए बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत टाइम से इसमें देखिए मार्केट की करेक्शन का कोई फर्क नहीं है, कंसोलिडेशन यहीं पे चल रहा है। एक लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी तैयार करता हुआ ये स्टॉक Kiri Industries डेली पे साइकिल स्टार्ट कर चुका है और कल का डेट और इम्पोर्टेंट होने वाला है Kiri Industries के लिए। तो अभी हमने एक नहीं बल्कि अनेक स्टॉक्स का जिक्र किया, लेकिन मैं आपको यही कहूँगा देखिए मार्केट मार्केट में उतार चढ़ाव होता है, लेकिन आपको अपने प्लान को समझना है। मैं ये क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मान लो आप इस स्टॉक में एंट्री ले रहे हो, एक एग्जांपल लेते हैं 315 पे, और आपका स्टॉप लॉस है यहाँ पे बिल्कुल 325 का। आपको दिख रहा है भाई 90 पॉइंट का लॉस है। अब मार्केट का तो काम ही है उतार चढ़ाव का। आपने प्लान वाले आने भाई मेरा 90 पॉइंट का लॉस है और मैं अगर यहाँ पे बीस शेयर खरीदता हूँ तो 1800 का लॉस है, 30 शेयर खरीदता हूँ तो सीधे सीधे 2700 का लॉस है। अब डिफाइन क्या करना है, कितना लॉस आप अफोर्ड कर सकते हो, उसके बेसिस पे आपका टेक्निकल लेवल के हिसाब से पोजीशन का साइज बन गया। अब पोजीशन का साइज अगर वो लॉस अफोर्डेबल होगा तो जब मार्केट नीचे भी जाएगा ना तो आपको डर कम लगेगा, क्योंकि आपने लॉस पहले कैलकुलेट किया है, उसके बेसिस पे एंट्री लिया है। तो रिस्क मैनेजमेंट होता क्या है कि मार्केट अगर 90 दिन पॉजिटिव आपके डायरेक्शन में भी गया, 10 दिन में आपका सब कुछ बराबर हो सकता है, बल्कि लॉस में आप बड़े लॉस में भी जा सकते हो अगर आपने रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर ध्यान नहीं दिया। इसलिए रिस्क मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दो लेवल के रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर हम बात करते हैं। एक तो ओवरऑल मान लो आपके पास 10 लाख का कैपिटल का साइज है, आपने इसको सीधे सीधे सिंपल पहले ही 50 टुकड़ों में बांट दिया तो एक बड़े लेवल पर आपने रिस्क को मैनेज कर दिया। फिर उसके बाद आपने हर टुकड़े के ऊपर रिस्क मैनेजमेंट लगाया तो टू स्टेप का रिस्क मैनेजमेंट आपके सामने है। और अभी हमने जिन स्टॉक को चर्चा किया था उनको देखिए, Agro Tech फूड, Vishnu Chemical, हमने चर्चा किया था Thyrocare Technologies जो कि अड़े हुए हैं, Kiri Industries, इन शेयर्स को डिस्कस किया था। और साथ के साथ मैं आपको कहूँगा प्राइस एक्शन की सीरीज देखिए, बहुत काम की, इसको देखें, समझें, प्रैक्टिस जरूर करें। देखिए अब अभी मार्केट गिर रही है ना, करेक्शन का टाइम चल रहा है, तो अगर आप रेगुलर प्रैक्टिस करते हो तो आप बढ़ती हुई मार्केट, गिरती हुई मार्केट, कंसोलिडेशन मार्केट, सारे सिचुएशंस में आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको पता लगता है कि हाँ अभी क्या सिचुएशन है। तो वो जो इमोशनल फैक्टर है, वो फियर फैक्टर है, फिर वो आप उस फैक्टर को लर्न करते हो यहाँ पे कि कैसी सिचुएशन है। तो इसलिए हर मार्केट टाइम के हिसाब से आपको प्रैक्टिस जरूर करनी है। प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है, रिस्क मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए मैं आपको कहता हूँ कि लर्निंग, देखिए लर्निंग प्रैक्टिस के बिना लर्निंग अधूरी है और लर्निंग के लिए प्रैक्टिस जरूरी है। Thank you, thank you for watching the video. Share कीजिए, लाइक कीजिए और अवेयरनेस स्प्रेड कीजिए लर्निंग की। And thank you.